इन दिनों देश की सड़के जंजरता के हाल में पहुँच चुकी है देश में लगबग सड़के रोजाना लगबग 50 किलोमेटर निर्मान कार्ये का फासला तै कर रही है लेकिन पुराही सड़के के हाल खस्ता हो चुके है एक सड़क के बारे में जब हम उपविभागिये अभियंता से हमारे प्रतिदिन्दे से संपर किया तो अभियंता अपनी जिम्मेदारी से भाकते नजर आ रहे है मामला है महाराष्टर राज्ये के गोंदिया जिल्ले के मोरगाव अरचुनी तरसिल के उपविभागिये अभियंता प्रति पर अचा अचा सब यह नैशनल है स्टेट हाइवे का यह को मारा रोल अपा कर आप कि सब आप हम जो भी नोगर तरह हैं आपके तरफ वह कंप्लेट पर आप ज्यादा ध्यान नहीं देता है इसा मेरे को लगता है कि मैंने लास्ट नाइम भी आपको को एक कम्पलेंट गी थी सांगरी रोल पर जहां टेंपरेचर कम था उसी के मिटर के उपर उस पर भी आपको मैंने किया था। अब तो रोड के आहलती आपको भी पता हैं सब जम्पर और क्या है उसमें आपको भी पता हैं जब भी आपको लोट दो है जब क्यों चाहएं तो एससाल करते रहते हैं नहीं इसके पीछे का रिजन क्या है सब कुछ अच्छा है अच्छा है अच्छा आप आप देख लोग जाके जो रोट अभी जो पैचेसिंग अगरे का जो काम है साब बहुत घटिया तरीके से किया हुआ है कॉंट्रेक्टर में जो कि आप सुहें उसके उस रोड पर आप शायद प जो कि अपनी जिम्मेदारी से पल्ला जाडते नजर आ रहे है तो विभागिया अभियंता सोनु ने अपने नौकरी के एक वर्ष का कार्येकाल पूर्ण कर रहे हैं और इसी दोराग इन्होंने व्रस्टाचार की इबारत भी लिख डाली है जैसा कि आप देख रहे हैं आप इस सड़क के निर्मान काम को इन्होंने ही पिछले वर्ष पूरा किया था और आज सड़क अपनी जंजरता की हाल पर खुद ही बया कर रही है सोलु ने उपविभागी अभियंता की हमारे चैनल के माध्यम से लोग निर्मान विभाग मंत्री महदय को भी लिखित शिकायट भीजी गई है ताकि ऐसे ब्रस्ट और पूरी तरसे अन्याम न देने वाले अभियंता पर कारवाई हो सके MNS News Live की खबरे देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS Hindi आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए और हमारे यूटूब चैनल को भी सब्स्राइब कीजिए